Reverse list in Microsoft Excel. Reverse list को क्रिएट करने के लिए हमने इंडेक्स का फार्मूला को यूज़ करना है। फार्मूला लिखेंगे, अरे में हमने पूरे के पूरे डाटा को सिलेक्ट करना है। पूरे डाटा को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर हमने जो है इसको लॉक करना है। एफ फोर की की को प्रेस करके हम इसको लॉक करेंगे। उसके बाद कोमा डालेंगे। फिर हमने रो के फार्मूला को यूज़ करना है, R O W S rows. उसके बाद अरे में पूरे के पूरे डाटा को दोबारा सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद एंड से हमने ए टू वन को एफ फोर की की को प्रेस करके लॉक करना है। ब्रैकेट को क्लोज करके कोमा डाल के वन को प्रेस करना है। अगर आप वन प्रेस नहीं करेंगे तो आपका फॉर्मूला एंटर नहीं होगा। ड्रैग डाउन करेंगे तो ये सारी की सारी लिस्ट जो है हमारी रिवर्स हो गई है। एफ फोर को हमने जो है प्रेस करके लॉक करना है। तो ये थी हमारी आज की वीडियो।